Hello my YouTube family, आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं भिंडी की बहुत ही अच्छी, बहुत ही टेस्टी सूखी चटपटी सब्जी, जो बहुत ही जल्दी झटपट बनके तैयार हो जाएगी। आप इसको लंच में, टिफ़िन में दीजिए, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो चलिए मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। तो ये हम एक पैन ले लेंगे, इसमें हमने राई का तेल डाला है 2 चम्मच। तेल अच्छे से गर्म होने देंगे। तो ये हमने भिंडी लिया है, हमने 100 ग्राम भिंडी लिया था। तो हमने इसको अच्छे से धो के सुखा के हमने इसे 2 इंच के टुकड़े में हमने काट लिया है इस तरह से। भिंडी को पहले हम सोलो फ्राई करेंगे। तो तेल गरम हो गया है, तब हम भिंडी को डाल देंगे। तो भिंडी को हम खुले में लगातार चलाते हुए अच्छे से पका लेंगे। इसको हम ढक के नहीं पकाएंगे, हम इसको खुले में ही 5 से 6 मिनट में अच्छे से पक जाएगा। इसको हम पका लेंगे, फ्राई करेंगे। ढक के पकाएंगे तो ये सॉफ्ट हो जाएगा और इसमें से रेशे निकलने लगते हैं, तो अच्छा नहीं लगता है। तो देखिए 3 मिनट हो चुके हैं, भिंडी हमारी अभी फ्राई होने लग गई है। देखिए हमारी भिंडी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। इसको हम निकाल लेंगे। इसी तरह से फ्राई करना है, ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है। इस तरह से हल्का हल्का भिंडी पे रेड दिखने लग गया है, बस इसी तरह से। अब हम उस पैन में हम बनाएंगे सब्जी। तो हम इसमें 2 चम्मच और हम तेल डाल देंगे, 2 छोटे चम्मच। अब इसमें हम जीरा डाल देंगे 1 चम्मच और थोड़ा सा हम हींग डाल देंगे इसमें। हींग से बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आता है। अब इसमें हम एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। प्याज को अच्छी तरह से हम भून लेंगे ब्राउन होने तक। इसमें साथ में हम 2 हरी मिर्च को हमने काट के ले लिया है। हरी मिर्च डालने से थोड़ा इसका तीखा अच्छा लगता है, तीखापन। तो हम चटपटी बना रहे हैं भिंडी, तो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसमें हम एक टमाटर अच्छे से हम साथ नमक डाल देंगे। नमक डालने से अच्छा जाएगा, हो जाता है। तो इसको हम कवर करके 2 मिनट पका लेंगे टमाटर को सॉफ्ट होने तक। तो देखिए टमाटर हमारा सॉफ्ट हो चुका है। तो इसको हम चला लेंगे अच्छे से। इसमें अब हम मसाले ऐड करेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच काश्मीरी लाल पाउडर और धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच हम गरम मसाला डालेंगे। साथ में हम आधा चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे। आमचूर पाउडर नहीं है तो इसके जगह आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं। तो हम चटपटी सब्जी बना रहे हैं तो आमचूर पाउडर बहुत ही अच्छा लगेगा, खट्टा मीठा लगेगा, चटपटा लगेगा। तो मसाले को अच्छे से कवर करके हम पका लेंगे। तो देखिए मसाले में से तेल छोड़ने लग गया है। तो इसको बीच बीच में हम चेक करते रहेंगे। अब इसमें हम जो हमने फ्राई किया हुआ भिंडी था उसको डाल देंगे। भिंडी को अच्छे से अब हम मसाले में मिला लेंगे। इसमें हमें पानी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है, हमें ड्राई भिंडी बना रहे हैं। तो देखिए अच्छे से भिंडी मसालों में मिल गया है। अब इसको हम कवर करके 3 से 4 मिनट एकदम स्लो आंच पे हम पकाएंगे। तो देखिए चेक करेंगे, भिंडी हमारी एकदम सॉफ्ट हो गई है, पक के रेडी हो गई है, खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। इसको हम फिर से अच्छे से चला लेंगे। इसमें हम कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे गार्निश के लिए, देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो हमारी भिंडी खाने के लिए तैयार हो गई है। इसको आप रोटी के साथ, दाल चावल के साथ परोसिए, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। आप ज़रूर से ट्राई करें। आपको मेरी रेसिपी।